हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चैनल Suman kitchen Hindi में। और फ्रेंड्स आज हम आपके लिए लेके आए हैं पनीर टिक्का मसाला रेसिपी। यानी कि पनीर टिक्का मसाला रेसिपी खाने में बड़ी ही लाजवाब लगती है। और ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो देख के रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे वीडियो लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, घंटी बटन आप ज़रूर दबा दें फ्रेंड्स अगली नोटिफिकेशन पाने के लिए। और फ्रेंड्स आपको मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, और अगर आप इसको ट्राई करते हैं तो आपकी रेसिपी कैसी बनी ये भी आपको मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके आप ज़रूर बताएं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए गैस पे मैंने एक पैन रखा है और पैन के अंदर मैं एक छोटा चम्मच बेसन का लिया है और बेसन को हल्का सा यहाँ पे भून लेते हैं बिना तेल के। और इसको सेकने के बाद में यहाँ पे देखिए मैंने सेक के रेडी कर लिया है, एक बर्तन में निकाल लेते हैं। और ज़्यादा बेसन नहीं सेकना है, हल्का सा ही फ्राई करना है हमें। यहाँ पे इसमें दही ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच। तो मैं यहाँ पे दही देखिए इस तरह से ले रही हूँ, बिल्कुल यानी कि आपको खट्टा दही नहीं लेना है। अजवाइन ऐड करेंगे वन फोर टेबल स्पून, इससे डाइजेशन काफ़ी अच्छा रहता है। आप चाहे तो ऐड करें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। वन फोर टेबल स्पून ऐड किया है हल्दी पाउडर मैंने यहाँ पे वन फोर टेबल स्पून ऐड करेंगे धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर, और ज़ीरा पाउडर ऐड कर दिया है। एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे यहाँ पे हम Garam Masala इसमें, और Garam Masala आप स्किप भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे लाल मिर्ची, कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे यहाँ पे आप। और ये देखिए एक छोटा चम्मच ऐड किया है मैंने Meggi Masala, इससे काफ़ी बढ़िया टेस्ट और फ्लेवर हो जाएगा हमारी पनीर टिक्का मसाला रेसिपी में। एक चम्मच मैंने Oil ऐड किया है। और अभी यहाँ पे देखिए आप चाहें तो इसका बैटर भी बना सकते हैं, पहले पानी ऐड करके, मगर मैं यहाँ पे इस तरह से बना रही हूँ। आप चाहें तो उसका बैटर बना के फिर इसमें पनीर के पीस ऐड करें, या फिर आप डायरेक्ट इस तरह से कर सकते हैं, ऊपर से पानी ऐड करके भी आप इसको मिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने शिमला मिर्ची ली थी आधी और दो प्याज ली थी, तो यहाँ पे इस तरह से रफली कटिंग कर लिया है। पनीर, शिमला मिर्ची और प्याज मैंने तीनों इसमें ऐड कर दिए हैं। और यहाँ पे अभी इनको मिक्स कर लेते हैं, मिला लेते हैं। तो ये अभी थोड़ा सा ड्राई है, तो एक बार ड्राई है जितना ही हम मिला लेंगे इसको। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इस बैटर में मैंने नमक ऐड नहीं किया है, और यहाँ पे अभी इसमें नमक हम ऊपर से ऐड करेंगे। नमक ऐड करने से ये होगा फ्रेंड्स कि पानी छोड़ देगा, तो यहाँ पे हमें इसको इस तरह से नहीं करना है, नहीं तो ये बिल्कुल भी फ्राई नहीं होगा अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए अभी मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड किया है मैंने, और पानी ऐड करने के साथ ही इसको कंटिन्यू मिक्स करेंगे। आप इसको हाथ से ही मिक्स करें फ्रेंड्स, आप इस क्योंकि पनीर काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, अगर आप चमचे के सहारे से करेंगे तो पनीर टूट भी सकते हैं। यहाँ पे ढक्कन लगा के रख देते हैं आधे घंटे के लिए फ्रिज में। और यहाँ पे देखिए फ्रिज में से मैंने निकाल लिया है, करीब इसको आधा घंटा हो चुका है। सर्दी के मौसम में बनाते हैं तो आप फ्रिज में भले बाहर ही रख दें बिना फ्रिज के, और गर्मी में बनाते हैं तो आप इसको फ्रिज में रख दें। यहाँ पे देखिए मैंने पैन रखा है गैस पे, और अभी जो हमने ये पनीर इस तरह से मसाले में कोट करके रखे हैं, इनको यहाँ पे पैन पे फ्राई कर लेंगे। तो एक एक पीस करके मैं यहाँ पे सारे सबसे पहले पनीर के पीस ऐड कर दूँगी, ताकि हम पनीर को फ्राई कर लें। बीच बीच में आप शिमला मिर्ची या प्याज को भी फ्राई करने के लिए रख सकते हैं।
यहाँ पे देखिए इस तरह से शिमला मिर्ची पनीर के पीस रख दिए हैं। दूसरी तरफ से इनको पलट लेते हैं। तो पलटने के बाद देखिए कितना बढ़िया कलर आया है इनके ऊपर और बहुत ही बढ़िया ये डिलीशियस यम्मी लग रहे हैं। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इस तरह से इनको सेक लिया है और जितने भी पीस हमारे पास हैं बैटर में लगे हुए उन सभी को हम यहाँ पे इस तरह से सेक लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से पैन में सेक लिया है, नॉन स्टिक पैन में ही सेकें आप इसको। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैं इसको पीस को एक एक करके निकाल रही हूँ अभी और इनको थोड़ा सा ठंडा करने के लिए रख देंगे। बाकी देखिए जो बचे हुए शिमला मिर्ची प्याज के पीस हैं उनको भी अभी फ्राई कर लेते हैं हल्का सा। तो यहाँ पे भी शिमला मिर्ची प्याज ऐड कर दिए और इनको आप थोड़ा सा सिकने के बाद टोस्ट भी कर सकते हैं। देखिए कितना इजी, बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं। और सारे ही पीस अभी प्याज शिमला मिर्ची के हम इसी के अंदर निकाल लेंगे एक एक करके। यहाँ पे अभी देखिए निकाल लिए पीस, काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं, काफ़ी बढ़िया सिक चुके हैं। नमक ऐड कर देंगे ऊपर से इस तरीके से इस पर और मिला लेंगे। यहाँ पे गैस पे वापस मैंने कढ़ाई रख दी है, तेल ऐड करा एक बड़ा चम्मच, जीरा ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच। जीरा ऐड करने के साथ दो तेज़ पत्ते ऐड कर देंगे यहाँ पे इसके अंदर और तेज़ पत्ते ऐड कर दिए हैं। यहाँ पे भी इसके अंदर ऐड करेंगे अदरक और लहसुन का कुटा हुआ पेस्ट एक बड़ा चम्मच। और यहाँ अब ऐड करेंगे इसके अंदर हम प्याज बारीक कटी हुई। तो आप इस रेसिपी को बनाते हैं तो प्याज का ज़्यादा ही यूज़ करें, आप चाहें तो प्याज की ग्रेवी भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे प्याज को काट के ऐड किया है और यहाँ पे ऐड करेंगे इसमें वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर। और कभी भी हल्दी को अगर तेल में हल्का सा फ्राई करते हैं तो सब्जी में कलर बहुत बढ़िया आता है। एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड कर देंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे और कश्मीरी लाल मिर्च की जगह आप नॉर्मल लाल मिर्ची भी ले सकते हैं। एक छोटा चम्मच ऐड किया है जीरा पाउडर। यहाँ पे अभी इसको मिक्स कर लेंगे, मसालों को मिला लेंगे इसके अंदर अच्छे से। तो देखिए कितना बढ़िया कलर निकल के आया है। तेल में हमने मसालों को फ्राई किया है तो प्याज का सिर्फ हमें कच्चापन निकालना है, यहाँ पे ज़्यादा प्याज को फ्राई नहीं करना है। और यहाँ पे देखिए मसाले मैंने करीब करीब फ्राई कर लिए हैं तीस सेकंड तक। यहाँ पे तीस सेकंड चलाने के बाद में चार मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिनको मैंने मिक्सी के अंदर चला के यहाँ प्यूरी बना के रेडी कर ली थी। तो आप इसकी जगह बिल्कुल बारीक टमाटर कटिंग करके भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे टमाटर की प्यूरी से ग्रेवी काफ़ी अच्छी हो जाएगी सब्जी में और सब्जी दिखने में काफ़ी ही बढ़िया लगेगी। टमाटर को थोड़ा सा मिक्स करने के साथ ही यहाँ पे इसमें पानी ऐड कर देंगे, करीब डेढ़ गिलास पानी, डेढ़ गिलास ऐड कर देंगे क्योंकि अभी यहाँ पे हमें इसके अंदर पनीर ऐड करना है। तो यहाँ पे पानी डेढ़ गिलास ऐड करने के बाद में यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे आधी चम्मच नमक। नमक ऐड करने के साथ ही इसमें मिक्स कर लेंगे नमक को। नमक मिक्स करने के बाद यहाँ लगा देते हैं इसके ऊपर ढक्कन और एक उबाल आने तक इस पर ढक्कन लगा के हम रख देंगे गैस पे। तो यहाँ पे देखिए अभी दिख रहा है कि एक उबाल आ चुका है, ढक्कन हटा लेंगे। और एक उबाल आने के बाद में यहाँ पे जो हमने पनीर के पीस और शिमला मिर्ची प्याज के पीस फ्राई करके रखे थे वो इसके अंदर अब ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए बढ़िया सी ग्रेवी बन के तैयार है और यहाँ पे अभी इसमें पीस एक एक करके ऐड कर देंगे।
तो बिल्कुल हल्के हाथ से आप पनीर के पीसेस में ऐड करें और बहुत हल्के हाथ से चलाएं, क्योंकि पनीर काफ़ी कच्चा होता है तो इसके टूटने का डर रहता है। तो यहाँ पे मैंने शिमला मिर्ची, प्याज, पनीर पीस सारे ऐड कर दिए जितने भी मैंने फ्राई करके रखे थे। और एक बार इनको हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर, ग्रेवी के अंदर। और बहुत ही देखिए कलर काफ़ी बढ़िया आया है, बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्ज़ी बनी थी जब हमने बनाई थी। तो आप इसको देख के एक बार ज़रूर ट्राई करें। ढक्कन लगा देंगे अभी इसके ऊपर, ढक्कन लगा के इसको रख देते हैं एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे। और यहाँ पे देखिए करीब एक मिनट हो चुका है और अभी हम हटा लेते हैं इसका ढक्कन। ढक्कन हटाने के साथ ही यहाँ पे हमारी ये पनीर टिक्का मसाला रेसिपी बन के तैयार है। अभी यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच Garam Masala और साथ ही यहाँ पे ऐड करेंगे कसूरी मेथी। अगर कसूरी मेथी आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, इसकी कोई विशेष इतनी आवश्यकता नहीं है। तो कसूरी मेथी से काफ़ी बढ़िया सब्जी के अंदर खुशबू आती है, यानी कि आप घर में सब्ज़ी बनाओगे तो पड़ोस में ज़रूर पता चलेगा कि आज सब्ज़ी स्पेशल बन रही है। यहाँ पे ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया लास्ट में। और यहाँ पे देखिए ये सब्ज़ी बनके तैयार है। थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं धनिया को और इसको हम यहाँ पे, और अभी यहाँ पे सब्ज़ी बनके तैयार है। बस मिक्स करने के साथ ही गैस कर देंगे बंद। और यहाँ पे सर्विंग प्लेट में यहाँ हम सब्ज़ी को निकाल रहे हैं। तो देखिए थोड़ा सा ठंडा होने के बाद आप सर्विंग प्लेट में निकालें, क्योंकि इस तरह की चीनी की जो प्लेटें होती है गर्म सब्ज़ी की वजह से ख़राब हो जाती है और अगर प्लास्टिक भी होता है तो भी ख़राब हो जाती है। तो थोड़ा ठंडा कर लें आप सब्ज़ी को, उसके बाद इस तरह से सर्व करें। यहाँ पे पनीर टिक्का मसाला रेसिपी सब्ज़ी बनके तैयार है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो रेसिपी में।